बिली और कैट को दातों से जुड़ी हर चीज़ पसंद है एक बार क्लास के बाद दोनोंने लाइबरेरी में स्टड़ी सेशन करने का सोचा सही नोटबुक ढूंडते हुए उनके हाथ टच हुए उनकी आख ही मिली और उन्हें प्यार हो गया उन्होंने डेट करना शीडू कर दिया और कैट ने बिल को अपना सीक्रिट बताने का सोचा सच बताऊं मैं तोथ फेरी हूँ पर उसको ये ख़बर अच्छी लगी वो दरह सल इस बात से बहुत खुश था उसने अपनी गल्फरेंट को एक तूथ रिंग देकर प्रिपोस किया अब वो इंगेज़्ट है ड्रेस पर आने के लिए स्ट्रेची फैबरिक पर एक टेम्पलेट का उप्लाइन करें ये एक बहुत खुबसरत डिजाइन है दोनों हिस्सों को साथ मिसी ले फेरी ये तुम्हाने लिए है ये अच्छे से फिट हो रही है टूटो कैट के तरह ही संदर है इसे सीक्वेंट बोस के साथ सचाए कट के पास एक राइन्स्टोन रिब्बन लगाए फेरी के चस्ट पर एक फेल्ट टूथ है वो राइन्स्टोन से कवर हो रखा है अब फेरी आसमान में उड़ सकती है और बच्चों का अपने कॉइन्स मिल जाएंगे लाइट कले से एक दाथ को एक स्टार की शेप दे हर फेरी को एक जादूई छड़ी की जबरत होती है कैट के पास एक खास वाली होगी प्लैनेट के दूसरी तरफ एक छोटी बच्चे कुछ कैंडी खा रही थी पर वो बहुत सक्थी और उसका दाथ थोड़ा हिल रहा था उसने एक बाइट खाई और आउच! दाथ उसके हाथ में आ गया माम! माम दौरती हुई अपनी बेटी के बास गई मेरा दाथ तूट गया हनी, कोई बात नहीं एक नया दाथ आ जाएगा, उदास मत हो तुम्हें बस ये दाथ अपने पिलो के नीचे रखना होगा और तूट फेरी तुमारे लिए कॉइन लेकर आएगी क्या हमें ट्राइ करना चाहिए लगता है उसे दिल्चस्पी है और तूट फेरी बच्ची के सो जाने का इंतिजार कर रही थी वो चिपके से अंदर आई, दाथ लिया और एक कोईन छोड़ दिया मॉली बहुत मश्कल से सबह तक इंतिजार कर पाई उसने तुरंथी बिलों के नीचे देखा ये एक फेरी मेरी पास आई थी बिल फैब्रिक लाया एक टेंपलेट का इस्तमाल करके डिटेल्स काटे एक डेंटिस्ट के लिए आउटफिट बनाने के लिए इसे सिले पॉकेट को एक फेल्ट टूथ के साथ सजाए कपड़े पहल लिए है अब किसी के दाथ में दर्द नहीं होगा बिल अपने दिन की शिरुवात एक कप काफी और अपने वाइब से बात करके करता है ओ, शिरू करने का समय हो भी गया मेरे पेश्टेंस को मिलने का वक्त है खेर, चलो देखते हैं किस-किस को नौ बज़े आना था कितना प्यारा बेबी है ये दाथ मज़े किसी की याद दिला रहा है लाइट क्ले से एक दाथ बनाए हाँ, ये एक असली क्रूस्टल वाइड दाथ है ये विली की पसंदीद आहट है बिल खशी से अपने बेटे के साथ किट्स रूम में खेल रहा था बाल को पकड़ो ये, अब हम सवारी करेंगे तुम सच में कमाल हो तुम एक हाती की भी सवारी कर सकते हो बाइस, अब अराम करने का समय है मॉम बेबी को इसके बेट पर सुला देती है वो थोड़ी देर सो जाए और तब वो फिर से खेल सकता है एक सॉलिड रेक्टेंगूलर पीस पर एक पेपर टेंपलेट लगाई बढिया और संदर छोटे क्लाइंट्स के लिए बिल्कुल ठीक बाइंडर नोट्स को पकड़ी रखेगा आज पेल का दिन बहुत बिजी है वो सुबा से पेशिंट्स को देख रहा है डाक्टर मेरी बीटी की दाथ में दर्ध है यह आज ही शुरू हुआ है आप बलकुल समय पर आई है अच्छ है किया बैट चाहिए वो डर गई है पर उसकी मामों से सपोर्ट करती है डरने की कोई बात नहीं है बिल्कुल यह बहुत जल्दी हो जाएगा बस सोचो कि तुम कैंडी खा रही हो एक डर्धिस चेयर बनाए और एक प्लास्टिक कप लगाए एक खास धकन और कार्डबोट सारी डिटेल्स मूवेबल होनी चाहिए चेयर को वाइट पेंट करें और उसे जगाँ पर रखें एक प्लास्टिक बॉक्स को कार्डबोट के साथ कवर करें यह स्नो की तरह ही सफेध है टॉय कंटेनर का आधा हिस्सा एक सिंक बनेगा एक फॉसेट और नल लगाए स्ट्रॉस की एक लूम मीसी कंस्ट्रक्शन लैंप को सिक्याओ रखेगी डेंटेस को इस तरह का अरामदाएक वर्क प्लेस पाकर खुशी होगी डेंटेस लड़की को चेयर पर ले गया उसकी बैटने में मदद की और मॉनिटर पर लाली लूक की तरह फिशारा किया ये बच्चों का ध्यान बढ़काने में मदद करता है डाक्टर ने जल इसे उसके लिए फिलिंग करती मॉम को चिंता नहीं करनी पड़ी हमारे डेंटेस के पास सबसे अच्छे टूल्स है एक प्लास्टिक स्क्यूर और एक पेपर क्लिप से बने टूल्स बहुत से क्यूर है इन्होंने बहुत बार अच्छा काम किया है और बहुत से स्पेशलिस्ट्स ने इन्हें रेकेमेंड किया है हमें मूह के अंदर देखने के लिए चीशी की भी ज़रद होगी पूरा सेट तेयार है काम पूरा करने के बाद डॉक्टर ने अपने पेशन्ट के दान्ट चेक किये बागी की दान्ट ठेक है लड़की को टूल्स इतने पसंदा है कि उसने सारे टूल्स को पास से देखना चाहा डॉक्टर ने उसे ये भी दिखाया कि उन्हें इस्तिमाल कैसे करते हैं लगता है तुम एक दिन डेंटिस्ट बनोगी शुक्रिया आपने हमारी बहुत मदद की मुझे शुक्रिया करने की कोई जरूरत नहीं है मैं बस अपना काम कर रहा था बिल ने उसे एक टॉई भी दिया ताकि उसके पास यहाने की अच्छी यादे रहे तार से एक जॉफ्रेम बनाए पिंक गम्स की शेप बनाए और बहुत सारे सीधी साफ दात जब डॉक्टर मॉम को अच्छी तरीके से दात साफ रखने के बारे में बता रहा था बच्चा चेर से नीचर तरता है और शर्फ की तरफ जाता है जिसमें बहुत सारी मजीदार चीज़े रखी है उसे वहाँ एक मॉडल जो मिलता है वाँ ये कितना अच्छा लग रहा है मैं सब को खा जाऊंगा माम डर गई और डॉक्टर हसने लगा अब इसने परफेक्ट दात देख लिए है मैं तुमें बताऊंगा कि क्या करना है ताकि तुमारे दात भी इतने अच्छे बन सकी चलिए एक फ़नी फोटो जोन बनाई एक फोम पेपर बेस पर एक प्रिंट चिप काई फेसिस के लिए उपनिंग काटे टाइटल है स्माइल क्लिनिक एक चेर के लिए एक दार के फ्रेम को ट्विस्ट करे एर ड्राइ क्ले से एक दात के शेप बनाई जो बिल्कुल असले दार जैसा लगे इसे वाइट पेंट करें और ग्लिटर से कवर करें ये बहुत सुन्दर है कई सारे पेशेंट्स अपने विजट के बाद पिक्चर लेने के लिए हॉल में रुखते है फोटो जोन हर केसे का ध्यान खेशता है हमारे क्लिनिक को चुनने के लिए शक्रिया तैयार हो जाएए मैं आपकी पिक्चर ले लेती हूँ एक, दो, चीज सारे पेशेंट्स एक अच्छी पिक्चर चाहते है काम करने के बाद विल, बेबी विल और कैट ने फोटो जोन में पिक्चर लेने का सूचा इसे हम अपने फैमिली अल्बम में लगाएंगे एक ट्रॉपर को काटें और बाटम को हर्टलो से सेल करें इसके अंदर माउथ वाश डालें इसके उपर एक डिसाइनर लेबल चिपकाएं और डेकन को सील करें डैड और बेबी अपने दाद ब्रश करने आए हैं मॉम अभी वापस आई है मैं अभी सही विली को मिस कर रही हूँ मेरा प्यारा बच्चा डैडी को भी अपने बेबी के साथ खेलना पसंद है पर अभी हमें रिंस करना शुरू करना चाहिए बेबी को पकड़ो और मैं सारी सही चीज़े तयार कर देता हूँ जब तक डैड को ज़रूरी काम कर रहे है मॉम बच्चे को संभालेंगी बिल और कैट अपने बेटे को एक अच्छा एक्जामपल सेट करके अच्छी डैंटेल हाईजिन की आदर दलवा रहे है डैंटेल फ्लॉस पनाने के लिए एक कैप और एक ब्लास्टिक वील का अस्तमाल करें इसे एक स्पूल के आसपास रैप करें और इसे कैप के साथ सिक्योर करें मैनुफेक्शरर प्रॉमिस करता है डैंटेल फ्लॉस वो साफ करेगा जो एक टूट ब्रश भी नहीं कर सकता बैट मिंटन खेलने के लिए एक बड़ी अदिन है नैंसी ने अपने ट्रेनिंग खतम की और अराम करने के लिए बैट गई स्टेफ वहाँ से गुज़र रही थी रुप जाओ ओ नैंसी तुम से मिलकर अच्छा लगा मुझे भी ये मैने अपने गार्डन में उगाए थे थोड़े तुम भी ले लो उप्स उसके दातों में अपल फस गया हम इसे कैसे निकालेंगे कोई दिकत नहीं है मेरे पर्स में कई एक फ्लॉस रखा है दात फिर से साफ हो गए फ्लॉस का शुक्रिया स्ट्रॉ से एक तूट पेस्ट ट्यूब बनाए ट्यूब के एजिस को दबाए इसमें तूट पेस्ट भरे एक पंप और एक कैप से सेट को पूरा करें इस पर एक लेबल चिपकाए तूट पेस्ट दात साफ करने के लिए तयार है गुड मानिंग जूली उठ गई और स्प्रेचिंग करने लगी मुझे अपना फिस वाश करना है और मेरे दात ब्रश करने है मेरा तूट पेस्ट कहाँ गया मुझे वो कहीं नहीं मिल रहा शायद से वो शर्फ्स पर हो या ड्रॉप्स में हो क्या वो खतम हो गया और मैंने ध्यान ही नहीं दिया अचानक से एक तीज हवा चली और जौर अपने आप खुल गया क्या ये जादू है क्या तूट पेस्ट के बिन अपनी दाद ब्रश नहीं कर सकती इसलिए मैं यहां आई हूँ तूट पेस्ट हमेशा तयार रहता है और तूट फेरी हमेशा साव दातों के लिए मेहनद करती है तूमने सच में मेरी बहुत मदद की